नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope all is well. स्वागत है आपका JK Exam Cracker में। This is presented by me Sahil Thakur. और आज हम नेक्स्ट टॉपिक डिस्कस करेंगे, that is NABARD जो है, NABARD के बारे में डिस्कस करेंगे, NABARD। Okay, इसके बारे में uh, काफ़ी डिटेल में डिस्कस करेंगे। ये कब एस्टेब्लिश, इसमें पढ़ना क्या क्या है, एक तो कब एस्टेब्लिश हुआ, क्या क्या फंक्शन है इसका, क्या रोल है, और कोऑपरेटिव बैंक में इसका क्या रोल है NABARD का, ये पढ़ेंगे। एस्टेब्लिश कब हुआ, फंक्शन कब हुआ, रोल क्या हुआ। नेक्स्ट इसमें देखेंगे कौन से एक्ट के थ्रू इसको लगाया गया था और कौन सी कमेटी ने इसको रिकमेंड किया था, किसके लिए, NABARD बैंक बनाने के लिए। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है डिस्कशन, ये एंड तक देखना। इसमें खाली आज के लेक्चर में हम NABARD ही पढ़ेंगे। ओके, और इसका कुछ इंटर रिलेशन पढ़ेंगे जो किसके साथ, कोऑपरेटिव बैंक के साथ, जो कि आपका सिलेबस में भी है, काफ़ी रोल रहने वाला, और कौन-कौन सी स्कीम्स हैं वो भी देख लेंगे। ओके, लास्ट टाइम हमने पढ़ा था आरबीआई के बारे में कि आरबीआई जो है, बैंक जो है कमर्शियल बैंक और कोऑपरेटिव बैंक्स होते हैं। इसके साथ साथ में हमने पढ़ा था कि नॉन बैंक्स होते हैं। नॉन बैंक जो हैं, जैसे नॉन बैंक डिवाइड होते हैं AIFI, All India Financial Institution, जिसमें एग्जिम बैंक आता है, NABARD आता है, एनएचबी आता है, सिडबी आता है। इसके अलावा प्राइमरी डीलर होते हैं, एन, एनबीएफसी होते हैं, और एनबीएफसी में क्या आता है, मुद्रा वगैरह आते हैं। लेकिन इसमें से हम सब नहीं पढ़ने, हमने सिर्फ पढ़ना है NABARD के बारे में। बाकी जो है ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, अगर ऑब्जेक्टिव आ जाए which are the following are the non banks, ठीक है, या फिर ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, तो उसके लिए ऑब्जेक्टिव के लिए याद कर देना आपने। बाकी हमने डिटेल डिस्कशन NABARD के ही पढ़नी है। तो ये क्या है, नॉन बैंक है। अब इसको नॉन बैंक क्यों बोला, वैसे तो कॉमन टर्म में हम इसको बैंक बोलते हैं, लेकिन इसको नॉन बैंक क्यों लिखा मैंने इधर, क्योंकि ये, अ, डिपॉजिट जो है, ये डिपॉजिट नहीं लेता। कोई भी, अ, कस्टमर उठ के चला जाएगा तो ये डिपॉजिट नहीं करता। लेंडिंग जो है ये कोऑपरेटिव बैंक को देता है, और कोऑपरेटिव बैंक जो है या फिर, अ, अदर बैंक्स को देंगे, अ, वो जाके फिर लोगों को देंगे, ठीक है। तो ये डायरेक्ट लेंडिंग नहीं करता है लोगों को, ठीक है। सबसे पहले आपको इसकी फुल फॉर्म पता होनी चाहिए। NABARD की फुल फॉर्म क्या है, National Bank for Agriculture and Rural Development. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। It is an apex regulatory body for overall, overall regulation and licensing of regional rural banks and apex cooperative banks in India. तो क्या बोला है इसमें, लिखा है कि रेगुलेटरी रोल रहता है NABARD का, ठीक है। मैंने लास्ट लेक्चर में बोला था आरबीआई का रहता है, लेकिन वो बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट के थ्रू 1949 के अंडर ऑल बैंक को क्या करता है, रेगुलेट करता है। और NABARD को पावर दी गई है खाली किसके लिए, रीजनल रूरल बैंक, जो जितने भी रीजनल रूरल एरिया में बैंक होते हैं आरआरबी, उनके लिए, और अपेक्स कोऑपरेटिव बैंक्स के लिए किसको दी गई है, NABARD के लिए। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जब आएगा apex regulatory role of overall regulation and licensing of RRB और अपेक्स कोऑपरेटिव बैंक्स, तब आपने NABARD टिक करना है, ठीक, क्योंकि इमीडिएट जो रेगुलेटर है, जब आएगा इमीडिएट रेगुलेटर, ठीक है, इमीडिएट रेगुलेटर जो है इसका अपेक्स कोऑपरेटिव आरआरबी का ये कौन है, ये है NABARD, ठीक है। जब आएगा ये इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट जो है इसमें ये किसने रिकमेंड किया था, ये किया था नरसिम्हम सेकंड कमेटी, ठीक है। एक नरसिम्हम फर्स्ट कमेटी बैठी थी, लेकिन ये नरसिम्हम सेकंड जो कमेटी बैठी थी 1998 में, ठीक है। इन्होंने एक्चुअल में क्या किया था, इन्होंने जो बैंक को डिवाइड किया था दो कैटेगरी में किया था, बैंक और नॉन बैंक, जो मैं पहले डिस्कस कर रहा था, बैंक किसको बोलेंगे, नॉन बैंक किसको बोलेंगे। तो इन्होंने नरसिम्हम सेकंड कमेटी ने बताया था कि बैंक किसको बोलेंगे, जो डिपॉजिट वगैरह सबमिट करेंगे, और इसमें जो है नॉन बैंक किसको बोलेंगे, जो डिपॉजिट सबमिट नहीं करते, मतलब जिनके पास डिपॉजिट डिपॉजिट नहीं आता है, ठीक है। और ये आता है ऑल इंडिया, जो NABARD है ये आता है ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के अंडर, और ये बनाया गया था, पार्लियामेंट ने एक एक्ट पास किया था, कब किया था, 1981 में। कब किया, 1981 में। ये कमेटी बैठी कब बैठी थी, 98 में। इन्होंने ये बताया कि बैंक क्या होते हैं और नॉन बैंक क्या होते हैं, उन्होंने एक डेफिनेशन दी थी सिंपल सी। बट ये NABARD जो है ये पार्लियामेंट ऑफ इंडिया ने एक्ट पास किया, कब किया, 1981 में। और बैंक कब बना NABARD, वो बना 1982 में, जुलाई 1982 में, ठीक है। पहले जो था, इससे पहले जो आर आरबीआई का इसमें माइनॉरिटी जो शेयर था वो था इसमें NABARD में, ठीक है। माइनॉरिटी स्टेक्स जो था, शेयर जो था, शेयर होल्डिंग जो थी ये काफ़ी कम जो थी, किसकी थी, आरबीआई की थी, किसमें, NABARD में। बट 2018 के बाद, 2018 के बाद मोदी गवर्नमेंट के बाद 100% जो है गवर्नमेंट ओनरशिप हो चुकी है। तो आज की डेट में जब भी क्वेश्चन आएगा कि NABARD को ऑन कौन कर रहा है, तो वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 100%, ओके। इसके अलावा regulatory authority, what is the regulatory role of NABARD, किस किस को रेगुलेट कर रहा है जो आपको इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, पता होना चाहिए। ये तो कोऑपरेटिव बैंक्स और आरआरबी रीजनल रूरल बैंक, ये दो जो हैं ये इसके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सिलेबस में लिखा है अलग अलग, तो आपको याद होना चाहिए। रेगुलेटरी अथॉरिटी कौन है, NABARD, कोऑपरेटिव बैंक्स की भी और आरबीआई की भी। जैसे कोऑपरेटिव बैंक है ना, इसमें अगर क्वेश्चन आएगा अल्टीमेट रेगुलेटर कौन है, वर्ड पकड़ना आपने, कीवर्ड अल्टीमेट रेगुलेटर, तो अल्टीमेट रेगुलेटर कौन आएगा, वो आएगा आरबीआई, ठीक है। जब आएगा इमीडिएट रेगुलेटर, इमीडिएट हो गया रिस्पॉन्सिबिलिटी किसको दी गई है? इमीडिएट जो वो है NABARD को, ठीक है। दोनों एमसीक्यू निकल सकते हैं, तो कीवर्ड पे ध्यान देना है, ठीक है। वैसे तो कोऑपरेटिव बैंक्स में जो रेगुलेटर है ये आरबीआई भी है, फिर इसके अलावा NABARD भी है, फिर इसके अलावा स्टेट रजिस्ट्रार जो कोऑपरेटिव, ठीक है, वो स्टेट रजिस्ट्रार का भी रोल है। अब स्टेट रजिस्ट्रार का क्या रोल है वो हम पढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, बट अभी आपको पता चल गया कि कहीं ना कहीं इनका रेगुलेटरी रोल होता है। इसके अलावा जो NABARD है, ठीक है, ये NABARD जो है, NABARD जो है ये indirect refinance to the farmer provide करते हैं, आर्टिसंस को प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। कहने का मतलब क्या, इनडायरेक्ट रीफाइनेंस क्या हुआ, मतलब क्या हुआ इसका? इनडायरेक्ट मतलब हो गया एक तो पैसा, जैसे आप चले गए बैंक के पास, ठीक है, किसी बैंक के पास, जैसे एग्जांपल लेके चले जेके बैंक के पास, आपने यहाँ से पैसा लिया तो आपको डायरेक्ट पैसा मिल गया, ये हो गया डायरेक्ट लेंडिंग। बट NABARD के पास अगर जाएंगे आप, NABARD के पास अगर आप चले जाएंगे, NABARD डायरेक्ट पैसा लोगों को नहीं देता है, ठीक है, डायरेक्ट पैसा नहीं देता है, ये देगा किसको, कोऑपरेटिव बैंक को या फिर रीजनल रूरल बैंक को, ठीक है। कौन NABARD देगा पैसा किसको, कोऑपरेटिव बैंक्स को या फिर रीजनल रूरल बैंक को। ये फिर आगे जो है लोगों को पैसा देंगे। ये हुआ इनडायरेक्ट रीफाइनेंस का मतलब। ओके, ये फार्मर को प्रोवाइड करेंगे, आर्टिसन को प्रोवाइड करेंगे और एक ऑपरेट्स करते हैं कौन, NABARD, RIDF, rural infrastructure development fund जो है ये भी, ठीक है, from PSL shortfall from state cooperative banks. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लाइन है जो आपको पता होनी चाहिए, वैसे तो ये सब इंपॉर्टेंट है। Bank regulated by NABARD are, कौन कौन से बैंक जो है रेगुलेट करता है NABARD, एक डी डी सी सी बी जो हमने पढ़ा, पैक्स भी पढ़ लिया हमने, आर आर बी भी। ओके, ये डी सी सी बी पैक्स कौन से हैं, हमने पढ़ा था कोऑपरेटिव बैंक, जिसमें हमने पढ़ा था rural cooperative bank, short term lending जो होती है इसमें, इसमें पढ़ा था स्टेट कोऑपरेटिव बैंक, फिर पढ़ा था डी सी सी बी, ठीक है, जिसको सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक भी बोलते हैं, फिर आ गया पैक्स विलेज लेवल पे, ठीक है। तो इनको कौन रेगुलेट करेगा, NABARD, ठीक है। ये क्लियर हो गया आपको। नेक्स्ट जो है, अभी NABARD, NABARD में अमेंडमेंट हुई है 2017 में, ठीक है, NABARD अमेंडमेंट एक्ट 2017 में। इसमें हुआ क्या, क्या किया गया है, ठीक है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसमें कैपिटल को इंक्रीज किया गया है, facilitated transfer of RBI shares to the government और एमएसएमई की डेफिनेशन को अपडेट किया गया है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मैंने बोला था AIFI, ठीक है, ये क्या है, ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है NABARD, ठीक है। आर not banks, अब बैंक्स क्यों नहीं है, because can't accept direct deposit from the public at large, क्योंकि डायरेक्ट डिपॉजिट जो है वो पब्लिक से नहीं ले सकते हैं, ठीक है। क्लियर हो गया नॉन, नॉन बैंक्स के लिए।
ये है NABARD की national bank for agriculture and rural development का लोगो। लोगो आपको बताना चाहिए, taking rural rural India forward जो है इसका क्या है, लोगो है, ठीक है। इनसे पहले NABARD तो कब बनाया गया, NABARD को बनाया गया 1982 में, ठीक है। इससे पहले क्या एक्चुअल में ये पैसा किसको देंगे, मोस्टली जो है ये पैसा जो देते हैं NABARD वाले, ये एग्रीकल्चर सेक्टर और रूरल डेवलपमेंट के लिए पैसा देते हैं। नाम से ही पता चल रहा है आपको, national bank for national level पे bank for agriculture and rural development के लिए। इसका मतलब ये एग्रीकल्चर वालों को, फार्मर को पैसा देंगे और रूरल डेवलपमेंट के लिए पैसा देंगे। तो इनका लोगो भी क्या है, टेकिंग रूरल इंडिया फॉरवर्ड, ठीक है। तो रूरल इंडिया को फॉरवर्ड करने का काम किसको सौंपा गया है, NABARD को, ठीक है। ये बना था 1982 में, लेकिन इससे पहले भी इसकी बॉडी थी, क्योंकि ये देखो ना 1982 में क्या देश को आज़ादी मिली 1947 में, इसे लेके यहाँ तक का कोई डेवलपमेंट नहीं हुई। कोई बैंक था जो एग्रीकल्चर और रूरल डेवलपमेंट की क्या कर रहा था, उनको लोन प्रोवाइड कर रहा था, ठीक है, या पैसा सब्सिडी जो भी है फंड वगैरह प्रोवाइड कर रहा था। यस, उसका नाम क्या था, प्रीडेसर कौन सा है, ठीक है, सक्सेसर इनका कौन आया, NABARD, ठीक है। और इनसे पहले कौन था, agriculture refinance and development corporation. Important body है, आपको पता होना चाहिए। फॉर्मेशन हमने पढ़ लिया, और टाइप क्या है, एक रेगुलेटरी बॉडी है। इसका पर्पज़ क्या है, ये पर्पज़ आपको पता होना चाहिए, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जितने भी पॉइंट लिखे हैं। एग्रीकल्चर डेवलपमेंट का काम मैंने बताया कि डेफिनेशन से ही पता चल रहा है आपको कि एग्रीकल्चर डेवलपमेंट के लिए काम देंगे, रूरल डेवलपमेंट के लिए, क्रेडिट प्लानिंग के लिए, रीफाइनेंस, पैसा द्वारा से रीफाइनेंस करने के लिए, regulatory body of regional rural bank को भी क्या करता है, रेगुलेट करता है, और regulatory body for the apex cooperative banks, जब भी अपेक्स कोऑपरेटिव बैंक्स होंगे उनको रेगुलेट कौन करता है, ये, ठीक है। हेडक्वार्टर इसका कहाँ पे है, ये है मुंबई में। देखो अगर आपको लग रहा है कि वीडियो थोड़ी फास्ट चल रही है तो आप इसको कम भी कर सकते हैं और ज़्यादा भी कर सकते हैं, ठीक है, ऑप्शन होगा आपके मोबाइल में। नेक्स्ट जो है ओनरशिप जो है ministry of finance government of India, okay. इसमें अगर ओनरशिप बोलेंगे, NABARD की जो ओनरशिप है, NABARD की जो ओनरशिप है ये किसके पास है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस। तो इसमें एक तो देखा हमने 1981 में parliament of India act pass किया, तब इसको बनाया गया, एस्टेब्लिश किया गया। जब एस्टेब्लिश आएगा इस पर टिक करना है। 1982 में बैंक को बनाया गया, ओके। नेक्स्ट ओनरशिप किसके पास है, ministry of finance government of India, 100%। पहले आरबीआई का स्टैक था, अब नहीं है, ठीक है, शेयरिंग थी, अब नहीं है। हेडक्वार्टर कहाँ है, मुंबई में है, ओके। आज की डेट में इसके चेयरमैन कौन है वो आपको पता होना चाहिए, गोविंदा राजुलू चिंताला, ठीक है, राजुलू चिंताला जो हैं इनके चेयरमैन हैं, ठीक है। इसके अलावा बैकग्राउंड जो है ये हेडक्वार्टर है इनका, ये आपको ने किस कमेटी ने इसको रिकमेंड किया था मैंने बता दिया। इनका हेड ऑफिस कहाँ पे है, मुंबई महाराष्ट्र इंडिया में। और NABARD एस्टेब्लिश हुआ था on the recommendation of B Sivaraman committee. तो ये इंपॉर्टेंट कमेटी है जो आपको पता होना चाहिए कि किस कमेटी की रिकमेंडेशन पे NABARD को बनाया गया था, ठीक है। और पार्लियामेंट में एक्ट पास किया 1981 में और 1982 में इसको बनाया गया, ओके।
नेक्स्ट जो है, इससे पहले इसने रिप्लेस किसको किया, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि जो NABARD है इसने रिप्लेस किसको किया, जो मैंने ऑलरेडी बता दिया, इसने रिप्लेस किया agriculture credit department and rural planning and credit cell, okay, RPCC। तो इन दोनों को रिप्लेस करके NABARD को बनाया गया, ठीक है। And agriculture refinance and development corporation, ये तीन, तीन बॉडी जो ऑलरेडी काम कर रही थी इंडिया में, किसके लिए, रूरल एरिया और एग्रीकल्चर को जो क्रेडिट प्रोवाइड करते थे, लोन प्रोवाइड करते थे, इनको रिप्लेस किया गया, एक ही बनाया गया जिसका नाम है NABARD, ठीक है। It is one of the premier agencies providing development credit in the rural area. NABARD is India specialised bank for the agriculture and rural development in India. तो मैंने बता दिया एग्रीकल्चर और रूरल डेवलपमेंट में। जब इन्होंने इनिशियली स्टार्ट किया था NABARD ने, वो तो 100 करोड़ कैपिटल था इनका, इनिशियल कॉर्पोरेट जो था 100 करोड़ कैपिटल था, लेकिन आस्ता आस्ता इंक्रीज होके आज की डेट में अगर देखें 2020 का जो लास्ट इनका है, तो इनका पेड अप कैपिटल जो इंक्रीज हो चुका है वो है 14,080 करोड़ रुपया, ठीक है। और एथोराइज शेयर कैपिटल जो इनका है वो 30,000 करोड़ है। नेक्स्ट जो है इंटरनेशनल लेवल पे कौन कौन से एसोसिएट बैंक है इनके साथ, NABARD के साथ, ठीक है। एक आ गया World Bank affiliated organisation and global development agency working in the field of agriculture and rural development. These organization help NABARD by advising and giving monetary aid for the upliftment of people in the rural area and optimizing the agriculture process. कहने का मतलब क्या है कि कभी-कभी वर्ल्ड बैंक या फिर वर्ल्ड बैंक भी इनको क्या पैसा प्रोवाइड करते हैं ताकि आप लोगों की हेल्प कर सकें उनकी अपलिफ्टमेंट करने के लिए, ठीक है, मोस्टली एग्रीकल्चर और रूरल डेवलपमेंट के लिए, ठीक है। एक इनका ऑफिस जो है ये रीजनल ऑफिस तो इनके ऑल स्टेट्स में है, लेकिन इनका जो मेन हेड ऑफिस है वो मुंबई में है, और एक स्पेशल सेल जो है वो श्रीनगर जे एंड के में भी है NABARD का। ओके, नेक्स्ट जो रोल ऑफ NABARD देख लेते हैं। रोल ऑफ NABARD क्या है? NABARD has been instrumental in grounding rural social innovation and social enterprises in the rural hinterland. तो NABARD एक्चुअल में जब भी NABARD आएगा तो रूरल, रूरल एरिया की याद आनी चाहिए आपको और एग्रीकल्चर की याद आनी चाहिए, ठीक है। इनको ही पैसा प्रोवाइड करते हैं और रूरल एरिया के डेवलपमेंट के लिए पैसा प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। ये सब इधर वही चीज़ें लिखी गई हैं, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट ले लें और देख लें। इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं डिस्कस कर लेता हूँ, जैसे फिफ्थ पॉइंट है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, NABARD refinance the financial institution which finances the rural sector. अब ये कहने का मतलब क्या है, जैसे अगर कोई रूरल सेक्टर में किसी ने पैसा दिया किसी भी बैंक ने, तो NABARD उनको रीफाइनेंस करेगा, ये उन्होंने बोला, ठीक है। नेक्स्ट जो है it regulate the institution which provide financial help to rural economy, उनको भी रेगुलेट करते हैं। It provide training facility, तो NABARD जो training facility to the institution working in the field of rural upliftment, उनके लिए भी ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। अब इसका है it regulates and supervise the cooperative banks and regional rural banks throughout entire India, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है।
नेक्स्ट जो है ये वाला जो पॉइंट है ये भी बैंकिंग रेगुलेशन में NABARD का क्या रोल है। NABARD जो है सुपरवाइज करता है, वर्ड को पकड़ना आपने सुपरवाइज, ठीक है। किस किस को सुपरवाइज करता है? State cooperative bank, district central cooperative bank, DCC भी बोलते हैं इसको, रीजनल रूरल बैंक्स को भी, and conduct statutory inspection of these banks, इन पे इंस्पेक्शन भी करते रहते हैं, ठीक है। तो सुपरवाइज करने का काम किसका है? NABARD का। किस किस का? State cooperative bank. यार सीधी सी बात है, अगर रूरल कोऑपरेटिव बैंक है ना, उसमें शॉर्ट टर्म में क्या क्या आते हैं, मैंने बताया था थ्री, थ्री टायर स्ट्रक्चर में, एक state cooperative bank, district cooperative bank और पैक्स। तो कहीं ना कहीं ये जो है स्टेट कोऑपरेटिव बैंक और डीसीसीबी को सुपरवाइज कौन करेगा? NABARD का काम है। इसके अलावा रीजनल रूरल बैंक है, उनको भी सुपरवाइज यही करेंगे। अब इनको पावर कहाँ से मिलती है? Section 35, uh, sub clause, uh, of the banking regulation act 1949 empower the NABARD to conduct the inspection of the state cooperative banks, district cooperative central banks and regional rural banks. यहाँ से इसको पावर मिलती है, किसको? NABARD को, बैंकिंग रेगुलेशन के, अ, बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 के अंडर, ठीक है। NABARD को इस नाम से भी जाना जाता है, किस नाम से? Self help group bank linkage programme 1992, ठीक है, इसके लिए भी इसको जाना जाता है। एस एच जी का मतलब हो गया self help group bank linkage programme 1992। Okay, refinance मैंने बताया कि रीफाइनेंस अगर NABARD को रीफाइनेंस फंड करना होगा तो वर्ल्ड बैंक और एशियन डेवलपमेंट बैंक के थ्रू ये क-, क्या करेंगे, स्टेट कोऑपरेटिव में एग्रीकल्चर और रूरल डेवलपमेंट के लिए पैसा देंगे। State cooperative banks, regional rural bank, commercial banks, other financial institution approved by the RBI. जो बैंक जो है जिसने, अ, जिन्होंने लाइसेंस लिया है आरबीआई के अंडर, उनको रीफाइनेंस कर सकता है कौन? NABARD, ठीक है। नेक्स्ट जो है एक, अ, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, banker institute of rural development. तो banker institute of rural development जो है ये क्या है एक्चुअल में? बर्ड, ये है autonomous society promoted by the NABARD. इसको प्रमोट कौन करता है? NABARD करता है। हेडक्वार्टर कहाँ है इसका? बर्ड का, ठीक है, Lucknow. What is institution for the training of RRB personnel. जितने भी रीजनल रूरल बैंक में लोग जाते हैं, तो मैंने पहले बताया कि न-, अ, जो फंक्शन है NABARD का वो ट्रेनिंग प्रोवाइड करना भी होता है जितने भी बैंक्स में आरआरबी के बैंक्स वाले पर्सोनल होते हैं, ठीक है, एम्प्लॉयज़ होते हैं। नेक्स्ट जो है गवर्नमेंट की स्पॉन्सर्ड स्कीम और रोल, रोल ऑफ NABARD क्या रहता है, ठीक है। इसमें डायरेक्ट स्कीम देख लेते हैं कौन-कौन सी, अ, अ, इसकी स्कीम्स हैं, किसकी, NABARD की। ये जो स्कीम है ये आपने याद कर देनी है, जितनी भी स्कीम्स आपकी स्क्रीन पे दिख रही हैं, ठीक है। एक आगे स्कीम जो, अ, NABARD की, जहाँ पे NABARD का रोल रहता है वो है dairy enter, uh, entrepreneurship development scheme, commercial production unit of organic inputs, uh, agri clinic and agri business centre schemes, national livestock mission, नेक्स्ट है new agriculture and marketing infrastructure. इसमें से जैसे पोल्ट्री वाला है ना, तो कहीं ना कहीं वो एनसीडीसी वाला है, इसका नहीं है। सब्सिडरी जो है NABARD की कौन कौन सी है ये आपको पता होना चाहिए, क्योंकि एमसीक्यू में अगर आ गया तो सारी आपने सब्सिडरी जो अलायंस है किसकी, NABARD की। सब्सिडरी ऑफ NABARD कौन कौन सी है, एक है Nav Kisan finance limited, Nav Samruddhi finance limited, Nav fins limited, Nav foundation, NABARD consultancy services, Nav venture limited. ये, ये सारी किसके साथ एसोसिएटेड है, NABARD के साथ। ये सारी जितनी भी आपकी स्क्रीन पे पाँच की पाँच है, ये पाँच पाँच याद करनी, ये सब्सिडरी हैं किसकी, NABARD की। ओके, नेक्स्ट जो है मैंने आपको बताया कि ये एमसीक्यू है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यूपीएससी में पूछा गया है, ये इसी के रिलेटेड था, NABARD के रिलेटेड, तो ये हम डिस्कस कर लेते हैं। Which are the following grants direct credit assistance assistance to the rural household. तो रूरल हाउस होल्ड को डायरेक्ट पैसा कौन देता है, ठीक है, तो रीजनल रूरल बैंक्स या रीजनल रूरल बैंक्स, NABARD या फिर land development bank. Land development bank मतलब हो गया लॉन्ग टर्म के लिए कोऑपरेटिव बैंक जो प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। तो ये तो आपको पता है कि कोऑपरेटिव बैंक तो पैसा देते हैं लोगों को डायरेक्ट रूरल हाउस होल्ड को, तो ये तो सही है। अब रीजनल रूरल बैंक तो ये हम, हमने अभी पढ़ा कि NABARD जो पैसा देता है आरआरबी को, फिर आरआरबी लोगों को दे सकता है। तो इसमें आंसर जो गलत है वो है टू वाला। NABARD जो पैसा डायरेक्ट नहीं देता वो देता है इनडायरेक्ट। ओके, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट था जो हमने डिस्कस किया। इसका सही आंसर जो है one and three is the right answer, ठीक है। NABARD डायरेक्ट पैसा नहीं देता है, जो की टर्म्स है वो आपने पकड़नी है। कुछ फैक्चुअल डाटा है जो आपको पता होना चाहिए। Full form of NABARD, National Bank for Agriculture and Rural Development. Establish कब हुआ NABARD? 1982 में। हेडक्वार्टर कहाँ? मुंबई में। किस कमेटी ने रिकमेंडेशन दी थी NABARD के लिए? बी बी शिवारमन कमेटी, जो आपको पता होना चाहिए। प्रेजेंट चेयरमैन कौन है? गोविंदा राजुलू चिंताला, जो कि 2022 तक रहेंगे, ठीक है। इसके अलावा पर्पज़ क्या है NABARD का? इस in India development assistance and poverty reduction का इनका मेन मकसद है। सेवन पॉइंट जो फैक्चुअल डाटा याद, याद करना आपने। According to which act NABARD was establish, तो आपको पता है एक्ट जो है 61 of 1981 of parliament during the six five year plan में इसको किया था। इनिशियल कॉर्पस कितना था? 100 करोड़ था। और आज की डेट में अगर हम बोलेंगे गवर्नमेंट का शेयर कितना है NABARD में, वो क्या है? 100%। इनिशियली आरबीआई के पास क्या था, माइनॉरिटी स्टेक था शेयर होल्डिंग, बट आज की डेट में नहीं है, तो ऑनरशिप 100% किसकी होगी? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की। इसके अलावा आपको बताना चाहिए कि what is the name of the training institute of NABARD. तो ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट जो है, जो ट्रेनिंग देते हैं ये NABARD के बारे में, ठीक है, मतलब इनके जो आरआरबी के पर्सनल होते हैं, एम्प्लॉय होते हैं, उनको ट्रेनिंग देते हैं, तो इनका इंस्टीट्यूट कौन सा है NABARD का? तो वो बर्ड नाम है इसका, बी I R D, ठीक है। बर्ड की फुल फॉर्म है bankers institute of rural development. इसको एस्टेब्लिश किया गया था 1984 में for the training and capacity building of primary lending institution primarily in the eastern and north eastern Zone. NABARD is which type of bank, इसको बोलते हैं apex development bank in India, ठीक है। नेक्स्ट आ गया NABARD refinance fund from which bank, तो NABARD जो है रीफाइनेंस फंड करता है किस बैंक से, तो आपको पता है कि वर्ल्ड बैंक और एशियन डेवलपमेंट बैंक। ये कुछ फैक्चुअल डाटा है जो मैंने ऑलरेडी डिस्कस किए हैं, बट आपको पता होना चाहिए, अगर भूल दिए तो कल को प्रॉब्लम हो सकती है। Okay, committee setup by RBI to review the NABARD bank, तो आरबीआई ने कमेटी सेटअप की थी कि, अ, आरबीआई जो काम सही से चल रहा है इसको रिव्यू करना है, तो उस कमेटी का नाम क्या है, वो है क्रैफी कार्ड, ठीक है। क्रैफी कार्ड का मतलब हो गया the committee to review arrangement for the institution credit for the agriculture and rural development, इसकी फुल फॉर्म, ठीक है। सिर्फ कमेटी का नाम पता होना चाहिए आपको। NABARD was set up after the replacement of financial body, तो कौन कौन सी फाइनेंशियल बॉडी को रिप्लेस करके NABARD को बनाया गया था, ठीक है। ये एक एसीडी, एक आरपीसीसी जो हमने ऑलरेडी डिस्कस किया, थर्ड नंबर पे है एआरडीसी। अब थर्टीन पॉइंट जो है फैक्चुअल डाटा जो आपको पता होना चाहिए ये है कि, अ, loan types of loans provided by the NABARD bank, तो तीन प्रकार का है, एक short term loans, medium term loans और लॉन्ग टर्म लोन्स। अब ये कब कब प्रोवाइड होता है, शॉर्ट टर्म लोन जो होता है इसमें लो इंटरेस्ट रेट होता है for the seasonal agriculture sector के लिए, मार्केटिंग ऑफ क्रॉप्स, ठीक है, और फिशरी सेक्टर के लिए। इन तीन के लिए जो शॉर्ट टर्म के लिए लोन प्रोवाइड करता है, कौन प्रोवाइड करता है, NABARD प्रोवाइड करता है, ठीक है। मीडियम टर्म लोन जो है when crop is damage, ये भी ऑलमोस्ट सिमिलर ऐसा ही है जो फर्स्ट पॉइंट है, ठीक है, कि एग्रीकल्चर को प्रोवाइड करना, लेकिन जब क्रॉप डैमेज हो जाती है, ख-, ख़राब हो जाती है, या फिर, अ, अ, जैसे ड्राउट वगैरह आ जाते हैं या फिर फसल तबाह हो जाती है, उस टाइम में कौन प्रोवाइड करेगा, मीडियम टर्म लोन NABARD करेगा। थर्ड जो है लॉन्ग टर्म जो है, लॉन्ग टर्म आ गया तीन से लेके पंद्रह ईयर तक अगर लोन चाहिए आपको, taken by the small scale industries या फिर नॉन फार्म सेक्टर्स, हैंडीक्राफ्ट और हैंडलूम डिपार्टमेंट, ये भी क्या है, NABARD से लोन ले सकते हैं। नेक्स्ट जो है fourteen point rural infrastructure development fund was maintain by, तो आर आई डी एफ कौन मेंटेन करता है, NABARD करता है। फिफ्टीन पॉइंट जो है who own the NABARD fully ownership by the government of India, ठीक है। और आरआरबी को सेटअप किया गया था, अ, based on the recommendation of Narasimham committee, ये भी पता होना चाहिए आपको। Okay, this is all about NABARD. ये था NABARD के बारे में, अ, जितना भी डाटा था, ठीक है। इसमें आपने याद क्या-क्या करना है, एक NABARD में N A B A R D, ठीक है, नाम से पता चला, एक तो फुल फॉर्म याद करनी है, और नाइनटीन एटी वन के एक्ट के थ्रू बना और नाइनटीन एटी टू में एस्टेब्लिश किया, इसका फंक्शन क्या है, रोल क्या है, और स्कीम कौन-कौन सी हैं, ठीक है, कौन-कौन सी स्कीम चल रही है NABARD की। इसके अलावा आपको कमेटी जैसे, अ, शिवारमन कमेटी है उसका नाम पता होना चाहिए, और फैक्चुअल डाटा जितना मैंने बताया वो आपको पता होना चाहिए। और कोऑपरेटिव बैंक में किस किस को रेगुलेट कर रहा है, जैसे अपेक्स रीजनल रूरल बैंक को कर रहा है और कोऑपरेटिव बैंक्स को, ठीक है। और कोऑपरेटिव बैंक्स में आरबीआई का भी रोल रहता है, जैसे बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट के अंदर उसको रखा जाता है और इसकी सेक्शन किस में अंडर किया मैंने सब बता दिया, ठीक है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट था। मोस्टली इनका काम ही क्या होता है, पैसा प्रोवाइड करना, ठीक है, और किसको करना, एग्रीकल्चर और रूरल डेवलपमेंट के लिए, ठीक है। This is all about NABARD. और नेक्स्ट लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे एनसीडीसी और उसकी स्कीम जो है कोऑपरेटिव सेक्टर के लिए, ठीक है। I hope you like the lecture. अगर आपको लेक्चर पसंद आता है लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अ, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।